हेलो बच्चों, लेट्स रीड द क्वेश्चन। कह रहा है what volume of 0.10 molar H two S O four must be added to 50 millilitre of a 0.10 molar NaOH solution to make a solution in which the molarity of H two S O four is 0.050 molar. Molar मतलब मोलैरिटी आपको दे रखी है। रिएक्शन किस किस के बीच में हो रही है बच्चों? ये रिएक्शन हो रही है एच टू एस ओ फोर और एन ए ओ एच के बीच में। Okay, H two S O four acid है, एन ए ओ एच बेस है बच्चों। क्या रिएक्शन होगी? Neutralisation reaction, N A two S O four plus H two O आपका यहाँ पर बनेगा। बैलेंस करने के लिए यहाँ पर 2 लगा दो बच्चों, आपकी रिएक्शन बैलेंस भी हो चुकी है। ओके, तो 2 मोल एन ए ओ एच के साथ में 1 mole H two S O four आपका रिएक्ट करता है। एक बार मोलैरिटी को समझते हैं क्या होता है बच्चों। देखो मोलैरिटी की अगर बात करें तो मोलैरिटी होता है number of moles of solute divided by volume of solution in litre. Okay बच्चों, और 1 मिली मोल जो होता है वो किसके इक्वल होता है बच्चों? ये इक्वल होता है 10 की पावर माइनस थ्री मोल के। ओके, और 1 मिलीलीटर जो होता है वो किसके इक्वल होता है? वो 10 के पावर माइनस थ्री लीटर के इक्वल होता है। किसके? 10 के पावर माइनस थ्री लीटर के इक्वल होता है। या सिंपली आप ये भी कह सकते हो 1 मोल 10 के पावर थ्री मिली मोल के इक्वल होता है और 1 लीटर 10 के पावर थ्री मिली लीटर के इक्वल होता है। तो मोलैरिटी को आप ऐसे भी तो लिख सकते हो बच्चों, आप इसको लिख सकते हो ये बच्चों, अ, 10 की power three into number of millimole. Okay बच्चों, 10 की power three into number of millimole upon 10 की power three into volume of solution in millilitre, ऐसे करके भी लिख सकते हैं बच्चों। तो मिलीमोल, मोलैरिटी का फॉर्मूला क्या आ जाएगा बच्चों? Number of millimole upon volume of solution in millilitre. Okay बच्चों, तो यहाँ से आप मिलीमोल कैसे निकाल सकते हो? ये हो जाएगा बच्चों molarity multiplied by volume of solution in millilitre. Okay, तो अगर हम मिलीमोल ऑफ एन ए ओ एच निकालें तो एन ए ओ एच की मोलैरिटी आपको कितनी दे रखी है? देखो बच्चों ये दे रखी है 0.10। ओके, और वॉल्यूम कितनी है? 50 मिलीलीटर। तो ये हो जाएगा बच्चों आपका 0.10। अब की बार ये यूनिट जो बनेगी मोलैरिटी की, ये बन जाएगी millimole per millilitre multiplied by 50 millilitre. Millilitre से मिलीलीटर जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा 5 मिलीमोल। ओके, क्या आ जाएगा? 5 मिलीमोल। अब देखो अगर हमें एच टू एस ओ फोर का ये वाला, ओके, ये कंसंट्रेशन चाहिए 0.050 मोलर, तो हम मान लेते हैं इसमें जो वॉल्यूम है ना बच्चों हमारी जो लग रही है वो वी एम एल लग रही है। कितनी लग रही है बच्चों? वी एम एल हमारी लग रही है। ओके, और हमें कंसंट्रेशन कितनी दे रखी है इनिशियली? ये एच टू एस ओ फोर की 0.10 मोलर दे रखी है। तो यहाँ से आप कह सकते हो कि millimole of H two S O four कितने हो जाएंगे बच्चों? ये हो जाएंगे आपके 0.10 millimole per millilitre into V millilitre. तो ये कितना आ जाएगा बच्चों? 0.10 इंटू वी मिलीमोल आ जाएंगे। ओके, इतने मिलीमोल आ जाएंगे बच्चों। ओके, अब देखो बच्चों यहाँ पर इक्वेशन क्या कह रही है? इक्वेशन कह रही है आपके पास में 5 मिलीमोल आए हैं बच्चों, किसके? एन ए ओ एच के। अब 2 मोल के साथ में 1 mole H two S O four react कर रही है बच्चों, तो 5 मिलीमोल के साथ में कितनी करेगी बच्चों? 2.5 मिलीमोल करेगी बच्चों। तो 2.5 मिलीमोल तो आपके यहाँ पर क्या हो जाएंगे बच्चों? न्यूट्रलाइज हो जाएंगे एच टू एस ओ फोर। इसके ऊपर जो एच टू एस ओ फोर बचेगी ना बच्चों एक्सेस में हमारे पास में, उससे ये कंसंट्रेशन हमें लेके आनी है बच्चों। मतलब out of out of 0.10 into V millimole 2.5 millimole H2SO4 has been utilized. Okay बच्चों, इसको आप यूटिलाइज कर, कर चुके हो बच्चों। Okay, therefore millimole of H two S O four left ये कितने हो जाएंगे बच्चों, ये हो जाएंगे आपके पास में 0.10 V minus two point five, इतने मिलीमोल बचेंगे बच्चों। ओके, और इतने मिलीमोल से ही आपको क्या कंसंट्रेशन बनानी है बच्चों, 0.050 मोलर बनानी है। अब टोटल वॉल्यूम आपका कितना हो चुका है बच्चों, वी मिलीलीटर तो आपने एच टू एस ओ फोर डाली है और 50 मिलीलीटर आपने क्या डाली है बच्चों, 50 मिलीलीटर आपने यहाँ पर डाली है, अ, एन ओ एच। तो टोटल वॉल्यूम हो जाएगी वी प्लस फिफ्टी, कितनी हो जाएगी बच्चों, टोटल वॉल्यूम हो जाएगी वी प्लस फिफ्टी। ओके बच्चों, तो मोलैरिटी क्या है बच्चों, मोलैरिटी है आपके पास में, अ, ये यहाँ पर करते हैं बच्चों, या यहीं पर कर लेते हैं 0.050। ओके बच्चों, मिलीमोल पर मिलीलीटर बच्चों। ओके, यूनिट्स नहीं लिख रहे हैं वो तो कैंसिल हो जाएगी, और यहाँ पर जो वॉल्यूम आएगी अभी वो आपकी मिलीलीटर में आ जाएगी बच्चों। इज इक्वल्स टू व्हाट बच्चों, ये हो जाएगा आपका 0.10 V minus twenty five, twenty five नहीं sorry two point five upon V plus fifty बच्चों। देखो ऊपर नंबर ऑफ मिलीमोल हो गए और नीचे volume of solution in millilitre आ गया बच्चों। ओके, इधर भी मिलीमोल पर मिलीलीटर, इधर भी मिलीमोल पर मिलीलीटर, तो वो कैंसिल हो जाएंगे बच्चों। ओके, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं बच्चों। ओके, तो ये आ जाएगा आपका 0.05 V, 0.05 V plus, plus ये बनेगा 2.5 would be equal to what बच्चों, 0.10 V plus 2.5। ओके बच्चों, इसके इक्वल बन जाएगा बच्चों। तो यहाँ से ये क्या बनेगा बच्चों, दिस इम्प्लाइज ये बच्चों, इसको हम प्लस नहीं बच्चों, ये माइनस में आएगा यहाँ पर माइनस टू पॉइंट फाइव। ओके, तो यहाँ से लेके आएंगे तो ये बनेगा बच्चों आपका 0.05 V is equals to what बच्चों, इज इक्वल्स टू 5। तो यहाँ से आपका वी क्या आ जाएगा बच्चों, ये आ जाएगा 5 अपॉन 0.05, पॉइंट हटाएंगे बच्चों, ऊपर क्या जाएगा 100 जाएगा, और ये किस में आएगा बच्चों, मिलीलीटर में आएगा बच्चों, 5 से 5 गया, वॉल्यूम आ जाएगी 100 मिलीलीटर। तो हमें कितना एच टू एस ओ फोर डालना पड़ेगा बच्चों ताकि हमारी कंसंट्रेशन रिक्वायर्ड कंसंट्रेशन के इक्वल आ जाए बच्चों, हमें डालना पड़ेगा 100 millilitre H two S O four. So correct answer will be option C. I hope आपको ये एकदम क्लियर हो गया होगा। थैंक यू बच्चों।